पश्चिम बंगाल में चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, नेताओं की बयानबाजी और तेज हो गई है। इस बार टी एम सी के सांसद अभिषेक चक्रवर्ती ने गृह मंत्री पर टिप्पणी की है। इस पर करारा जवाब देते हुए Deputy C M Keshav Prasad Maurya ने दिया। आइए सुनाते हैं आपको क्या कुछ कहा है Deputy C M ने।
पश्चिम बंगाल की सियासत गर्म होती जा रही है, उसमें कहीं ना कहीं टी एम सी नेताओं का अलग अलग बयान आ रहे हैं। इस बार अभिषेक चक्रवर्ती ने कहा है कि जितना अमित शाह जी की रैली में होते हैं उतने ही लोग हमारे यहाँ जे सी बी खोदने में खड़े होकर देखते हैं। हमारे साथ मौजूद Deputy C M Keshav Prasad Maurya ji. Sir, लगातार जो है इस तरीके के बयान आ रहे हैं बीजेपी के वहाँ प्रचार प्रसार के लेकर।
मैं समझता हूं कि <laughs> ममता दीदी को और उनके भतीजे को इस समय भाजपा का खौफ इतना व्याप्त हो गया है कि उनको ब्रिगेड मैदान में माननीय प्रधानमंत्री जी के आगमन पर पंद्रह लाख से अधिक लोग वहां पर आते हैं, तब वो मैदान भरता है और वह मैदान भी छोटा पड़ गया था। तो उनको अगर यह दिखाई दे रहा है तो मैं समझता हूं कि उनको अपने बारे में सब कुछ दिखाई दे रहा है और भाजपा का जो उज्जवल भविष्य है, भाजपा के प्रति जो पश्चिम बंगाल की जनता का समर्थन है, भाजपा के साथ और माननीय नरेंद्र मोदी जी, माननीय अमित शाह जी, माननीय जे पी नड्डा जी, सबके समर्थन में जो पश्चिम बंगाल का इतना बड़ा जनविश्वास देखने को मिल रहा है, उससे घबराए हुए लोग हैं। सत्ता से बेदखल होने की आज स्थिति में पहुंच गए हैं। टी एम सी में भगदड़ मची हुई है और भारतीय जनता पार्टी पश्चिम बंगाल में ऐतिहासिक विजय की ओर बढ़ रही है।
आ, सर, वहीं अगर बात की जाए तो बीजेपी ने ऑब्जेक्शन उठाया है चुनाव आयोग के अंदर कि ममता बनर्जी ने तमाम मामले जो हैं छुपाए हैं अपने जो हल्फनामे के अंदर।
हाँ, निश्चित तौर से जो चीज़ छिपाए होंगे और भाजपा की जानकारी में अगर कोई विषय आया है तो वह आयोग को, जो हमारे चुनाव आयोग से लगातार संपर्क करने वाली टीम होती है, राष्ट्रीय स्तर की भी प्रदेश स्तर की भी, उन्होंने शिकायत किया होगा, अभी इसकी मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन कोई अगर किसी के बारे में शिकायत होती है वो बताना चाहिए और आयोग उसको देखेगा और जो आवश्यक कार्रवाई होगी मुझे उम्मीद है कि करेगा।
आ, सर, पश्चिम बंगाल का दौरा फिर है आपका, और क्या इस बार, क्योंकि लगातार जो है आप जनता से संवाद कर रहे हैं और मिल रहे हैं, कितना उत्साह लग रहा है जनता का?
नहीं, वो बहुत ज़बरदस्त उत्साह है। ऐसा उत्साह जैसा दो हज़ार सत्रह में यू पी में था, उससे भी अधिक उत्साह दो हज़ार इक्कीस में पश्चिम बंगाल के अंदर मुझे देखने को मिल रहा है। इसलिए यू पी में तीन सौ पार, चूँकि वहाँ चार सौ से ज़्यादा सीटें नहीं हैं, तीन सौ के अंदर है, इसलिए जो पूरा परिदृश्य दिखाई दे रहा है उसके हिसाब से पश्चिम बंगाल में दो सौ पार।
सर, एक अंतिम सवाल है, उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव को लेकर जो कोर्ट ने बोला है कि दो हज़ार पंद्रह का आधार रखा जाए चुनाव का।
नहीं, माननीय न्यायालय ने जो भी निर्देश दिया है सरकार अपने उत्तरदायित्व को संभालेगी और जो माननीय न्यायालय का आदेश है उसका पालन किया जाएगा।
धन्यवाद। तो ये थे Deputy C M Keshav Prasad Maurya, जिन्होंने साफ तौर पर बोला पश्चिम बंगाल के अंदर जो सियासी सरगर्मी है उससे कहीं ना कहीं ममता बनर्जी बौखलाई हैं, जिसके चलते ममता बनर्जी और उनके भतीजे ऐसी बातें कर रहे हैं। कैंसो मिथिलेश गुप्ता के साथ रामनुज भट्ट, Jantantra tv, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra T V and press the bell icon. Never miss any update.